ये तो सच है कि बालू माप्याओं पर अंकस लगाने में सरकार और उसकी सरकारी तंत्र नाकाम साबित रही है ऐसे में पलामू में के पांकी विधासभाच छित्र में पांकी विधायक कुश्वाह डाक्टर शचिबुसन मुहता ने जिस तरह से मोर्चा खोल दिया है अब उमी जताई जा रही है कहीं न कहीं बालू के अवैद वसूली को लेकर के अंकुस लगाने के लिए कारगर कदम उठाये जाएंगे ये कहना गलत तब नहीं होगा जब तरकासी प्रखंड के बाद अब लेसली गंज प्रखंड पे ट्रैक्टर रैली निकाल के पांकी विधायक शचिबुशन मेहता की अगुआई में सैकलो हजारों लोगों ने ग्यापन सौपा ग्यापन में सपर्ष तोर पे कहा गया कि अवैद वसूली किसी और के द्वारा नहीं बलकि पुलिस प्रसासन के द्वारा ही की जाती रही है ट्रैक्टर मालिकों से इस ये बड़ा खुलासा करने के साथ साथ कहीं न कहीं पुलिस को कट घरे में खड़ा करने वाले पांकी करेंगे लेकि इस सब के बाद ये कहा जा सकता है कि तमाम आवास योजना अस्पताल निर्मान आंगनबाडी निर्मान स्वास्त के निर्मान तमाम वैसी निर्मान कारियों में जो रुकावटे आ रही थी उसको ले करके अब क्या कदम प्रसाशन की ओर से उठाय जाते हैं ये देखना दिल्चस्प होगा तम जब लगातार बालू को ले करके हमेशा हंगामा मचता रहा है चर्चा का बजार गर्म रहा है जैसा कि जंजन को ये मालूम है कि विर्मान कार्ज के लिए बालू उकलब नहीं हो पारा तो अब ये समस्या पांकी बिधान सबहा में जादा है मातर तीन घाट जिला में है और तीन घाट के बाद जितना है तो सब ऐसे ही है कोई निलाम इलामी नहीं हुगा इसलिए खाना परभारी परसासन के दुआरा बहुत परसान किया जाता था जिसे महांगलू मिल नहीं रहा है आवास परभावित है आंगन बाड़ी सब्ध हो बालू के बिना आपका प्रधान मंत्री आवास बादीत है तो बालू नहीं मिलेगा तो 22 तक प्रधान मंत्री जी का सपना कैसे पूरा होगा कैसे सबस्तों चाले बनेगा यह सब समस्या हम कई महिनों से सून रहे थे इसके बाद हम लोग ने डिसाइड कि भार्दी जंता प हम आवाज उठाएंगो